हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस क्लास में। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग इस चैनल पर करते हैं आपके सीटेट एग्जाम में पूछे आने वाले एनसीईआरटी के उन पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस के बारे में बात जो बहुत कम लोग ही करवाते हैं, यानी ये क्लासेस जो है आप लोगों को यूट्यूब पर बहुत कम देखने को मिलेंगी। तो देरी ना करते हुए चलिए क्लास को शुरू करते हैं। तो इससे पहले हमारी दस क्लासेस हो चुकी हैं। अगर आप लोगों ने उन क्लासेस को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग उन क्लासेस को देख सकते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा, अगर आप लोग सीटीटी परीक्षा में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से मास्टर्स अड्डा ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर आप लोगों को हिमांशी मैम के सभी नोट्स बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे। प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएंगे बिल्कुल फ्री में। यूट्यूब पर होने वाली क्लास की पीडीएफ मिल जाएगी। सीटी परीक्षा के लिए बनाए गए बेहतरीन नोट्स मिल जाएंगे जो कि सीटी को पास कराने के लिए बहुत ही बेहतरीन रहने वाले हैं और ये पेड नोट्स रहने वाले हैं। कक्षा तीन से लेकर आठ तक की एनसीईआरटी की बुक भी आपको इसी पे मिल जाएगी। तो देरी मत कीजिए, प्ले स्टोर से तुरंत मास्टर्स अड्डा ऐप को डाउनलोड कीजिए। अगर आप लोगों को इस क्लास की पीडीएफ चाहिए या फिर यूट्यूब पर होने वाली किसी भी क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल let's learn के लर्नर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज का हमारा टॉपिक है जानवरों की विशेषताएं। चलिए देख लेते हैं कि जानवरों की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, जिसमें पहला लिखा गया है हाथियों की विशेषता। अब हाथियों की कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं उनके बारे में बात करेंगे। लिखा गया हाथी झुंड में रहते हैं। एक बड़ा हाथी एक दिन में 100 किलोग्राम से ज़्यादा पत्तियां खा लेता है। यहाँ पर 100 किलोग्राम या फिर एक क्विंटल भी हो सकता है, क्योंकि ये दोनों बराबर होते हैं। आगे लिखा गया है केवल दो से चार घंटे ही सोता है। हाथी जो होता है वह पूरे दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोता है, यानी बहुत कम नींद लेता है। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है बुजुर्ग हथनी झुंड की नेता होती है। अब जो झुंड होता है इसमें से जो सबसे बुजुर्ग हथनी होती है वह पूरे झुंड की नेता होती है, उसी के निर्देश पर पूरा झुंड चलता रहता है। आगे लिखा गया है दस से बारह हाथी व बच्चे एक झुंड में रहते हैं। अब इनका जो झुंड होता है उसमें दस से बारह हाथी होते हैं और उनके बच्चे भी होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है हाथी चौदह से पंद्रह साल तक की आयु ही झुंड में रहते हैं, यानी जो नर हाथी होते हैं वह चौदह पंद्रह साल तक ही झुंड में रहते हैं, उसके बाद में झुंड को छोड़ देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है तीन महीने के हाथी के बच्चे का वजन 200 किलोग्राम होता है। आप लोगों को इसको कन्वर्ट भी कर लेना है, 200 किलोग्राम है तो उसको आप दो क्विंटल भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है हाथी को केले बहुत पसंद होते हैं। सभी को पता है हाथी जो होते हैं उन्हें केले बहुत अच्छे लगते हैं। आगे लिखा गया है हाथी को पसीना नहीं आता है, वह पृथ्वी स्थल के सबसे बड़े स्तनधारी होते हैं। तो ये पॉइंट्स आप लोग नोट डाउन करते चलिएगा, क्योंकि आपके सिटी एग्जाम में एनसीईआरटी से डायरेक्ट पंद्रह नंबर पूछे जाते हैं और हाथी से रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप लोग इन सारे पॉइंट्स को नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा अपनी नोटबुक में।
नेक्स्ट है सांप की विशेषताएं। लिखा गया है भारत में केवल चार तरह के जहरीले सांप होते हैं। हमारा जो इंडिया है यहाँ पर केवल चार तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं। उनके नाम यहाँ पर लिखे गए हैं, नाग, करेत, दुबोया और अफाई। आप लोग इनके नाम इंग्लिश में भी देख सकते हैं। नाग को ही कोबरा बोलते हैं, करेत को कॉमन करेत बोलते हैं, दुबैया को रसल वाइपर बोलते हैं और अफाई को सौ स्केल्ड वाइपर बोलते हैं। तो आप लोग इन पॉइंट्स को याद रखिएगा कि इंडिया में जो है केवल चार तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं, जिनके नाम क्या क्या हैं, नाग, करेत, दुबैया और अफाई। क्योंकि आपकी सिटी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि इनमें से वह कौन सा सांप है जो जहरीला नहीं है, और क्वेश्चन में इनमें से तीन नाम थे और एक नाम कोई और रख दिया गया था, उसी को आपको छांटना था। तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे लिखा गया है सांप के काटने की दवा या सीरम सांप के जहर से बनती है। जैसा कि कई लोगों को पता ही होगा, जो सांप के काटने की दवा होती है वह सांप के जहर से ही बनाई जाती है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे सांप के जहर को डॉक्टर लोग यहाँ पे निकाल लेते हैं, फिर उसको मॉडिफाई करके इसकी दवाई बनाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है सांप के दो खोखले दांत होते हैं जिनके द्वारा वह जहर छोड़ता है। अब यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जो सांप है इसके दो खोखले दांत आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं, इन्हीं के अंदर जहर रहता है जिनसे जहर वह छोड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है सांप के बाहरी कान नहीं होते हैं, वह ज़मीन पर हुए कंपन को सुनता है। सांप जो होता है वह बहरा होता है, सांप के कान होते ही नहीं हैं, वह जो ज़मीन पर कंपन होता है उसके द्वारा सुनता है या फिर फील करता है। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है सांप के दांत नुकीले होते हैं परंतु वह भोजन को चबाता नहीं है अपितु निगल जाता है। यानी जो सांप होता है इसके दांत तो होते हैं लेकिन वह भोजन को चबा के नहीं खाता है, वह भोजन को पूरा निगल जाता है। जिससे मेढक वगैरह को जब वह खाता है तो मेढक को पूरे तरीके से निगल जाता है। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसको पूरा का पूरा निगल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट पे हम लोग बात करने वाले हैं गिलहरी की विशेषताएं। लिखा गया गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं लेकिन घिसने तथा कुतरने से छोटे हो जाते हैं। अब आपकी सीटेट एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन ऐसा बना था कि इनमें से वह कौन है जिसके दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, इसलिए वह चीज़ों को कुतरता रहता है। तो वहाँ पर चूहा भी लिखा हुआ था। काफ़ी सारे बच्चे जो है वहाँ पर चूहा लगाकर चले आए थे, जो कि उसका आंसर गलत था। बाद में सबका नंबर एक एक कट गया था, जिसने भी वहाँ पर गिलहरी किया था उसका एक नंबर मिल गया था। तो आप लोगों को वहाँ पर गिलहरी ही करना है। नेक्स्ट पॉइंट पे हम लोग बात करने वाले हैं स्लॉथ की विशेषताओं के बारे में। लिखा गया है स्लॉथ जो होता है वह भालू जैसा दिखता है। आप लोग इमेज में देख पा रहे होंगे स्लॉथ जो होता है वह बिल्कुल भालू की जैसे दिखता है। या सत्रह घंटे तक सोता है, या बहुत ही आलसी होता है, या पेड़ की शाखाओं पर उल्टे लटक कर सत्रह घंटे तक सोता रहता है। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है यह चालीस वर्ष तक जीता है।
यह अपने पूरी ज़िंदगी में केवल आठ पेड़ों की पत्तियाँ खा पाता है। जब भी एक पेड़ की पत्तियाँ पूरी ख़त्म हो जाती हैं तब यह पेड़ से उतरता है और दूसरे पेड़ पर चढ़कर फिर आराम से उसकी पत्तियाँ खाता रहता है। धीमे धीमे से उसी पर सो जाता है, उसी पर फिर से पत्ती खाता है, फिर उसी पर सो जाता है, क्योंकि यह बहुत ज़्यादा आलसी होता है। तो आप लोग स्लॉथ के बारे में इन सारे पॉइंट्स को नोट डाउन कर लीजिएगा। यहाँ से क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि इनमें से वह कौन सा है जो भालू जैसा दिखता है परंतु भालू नहीं है। वह दिन में सत्रह घंटे सोता है और अपनी पूरी ज़िंदगी में केवल आठ पेड़ों की पत्तियाँ खा पाता है। तो आप लोगों को वहाँ पर स्लॉथ लगा के आना है। नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग बात करने वाले हैं बाघ की विशेषताओं के बारे में। लिखा गया है, बाघ अपने शिकार का सही पता हवा द्वारा मूँछों के कंपन से नाप लेता है। अब बाघ की जो मूँछें होती हैं, उनकी मूँछें इतनी सेंसिटिव होती हैं, जब कोई शिकार चल रहा है उसके आने का पता और नॉर्मल हवा का पता उनकी मूँछों द्वारा उनको चल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया, इससे अंधेरे में रास्ता ढूंढने में उन्हें मदद मिलती है। आगे लिखा गया, बाघ के मूत्र की गंध दूसरे बाघ को पहचान लेते हैं। अब जो बाघ की ये जो बाघ होते हैं ये कुत्तों की तरह अपना एरिया बनाते हैं और इसी की गंध से वो अपने एरिया को पहचान लेते हैं। आगे लिखा गया है, बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। अब जब बाघ गुर्राता है तो उसकी आवाज़ को तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख सकता है। नेक्स्ट पॉइंट में हम लोग बात करने वाले हैं रेशम के कीट की विशेषताओं के बारे में। लिखा गया है, रेशम कीट अपनी मादा को कई किलोमीटर दूर से पहचान लेता है। अब यह जो रेशम का कीट होता है यह अपनी मादा साथी को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से पहचान लेता है। इसकी स्मेल आती है इसको बहुत तेज, तो ये जान जाता है कि हमारा मादा साथी जो है वह कहाँ पर है। अब हम लोग कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में बात करने वाले हैं, आप लोग उनको नोट डाउन करते चलिएगा। लिखा गया है, पक्षियों के पंख उड़ने सर्दी गर्मी से बचने हेतु रूपांतरित होते रहते हैं। पक्षियों के जो पंख होते हैं वह सर्दियों में इस प्रकार से हो जाते हैं कि उनको ठंड ना लगे, इसीलिए इनकी जो सर्दी गर्मी का मौसम होता है उसी प्रकार से इनके पंख जो होते हैं वह बदलते रहते हैं। पक्षियों की चोंच में दांत नहीं होते हैं। सभी को पता होगा कि जो पक्षियों की चोंच होती है उसके अंदर दांत नहीं होते हैं। पक्षियों में मूत्राशय नहीं होता है, वह प्रसव पर जाते हैं, यह संपाती प्राणी होते हैं। पक्षियों के हृदय में चार कोष्ठ होते हैं। गोरैया, फाख्ता, शकरखोर जोड़े में रहते हैं। ये अपना घोंसला स्वयं बनाते हैं। गोरैया, फाख्ता और शकरखोर जो पक्षी हैं ये हमेशा जोड़े में रहते हैं और अगर इनमें से कोई एक भी इनका जोड़ा टूट जाता है तो दूसरा पक्षी अपने आप मर जाता है। नेक्स्ट में लिखा गया है, एमू, कीवी, पेंगुइन एवं शुतुरमुर्ग ना उड़ने वाले पक्षी हैं। आप लोग इनको नोट डाउन करते चलिएगा कि एमू, कीवी और पेंगुइन एवं शुतुरमुर्ग जो पक्षी हैं वह ना उड़ने वाले पक्षी हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है, पक्षी केवल अंडे देने के लिए घोंसला बनाते हैं और ये जो घोंसला बनाते हैं वह लगभग अप्रैल माह के आसपास ही बनाते हैं।
आगे लिखा गया है, पक्षियों की जो हड्डी होती हैं वह खोखली होती हैं और उनमें हवा भरी होती है। पक्षियों की जो दो आंखें होती हैं वह एक समय पर दो चीज़ों को अलग अलग देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है, पक्षी देखने हेतु अपनी गर्दन को ज़्यादा घुमाते हैं क्योंकि उनकी आँख की जो पुतलियाँ होती हैं वह घूम नहीं सकती हैं। अब ये वाला क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि पक्षी जो होते हैं वो अपनी गर्दन को ज़्यादा क्यों घुमाते हैं। वह इसलिए घुमाते हैं क्योंकि उनकी आंखों की पुतलियाँ जो होती हैं वह घूम नहीं पाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है, चील, बाज व गिद्ध हमसे चार गुना ज़्यादा दूर तक देख पाते हैं। आप लोग इन पॉइंट्स को नोट डाउन कर लीजिएगा। चील, बाज और गिद्ध जो होते हैं वह हम लोगों से चार गुना दूरी तक देख सकते हैं। रात में जगने वाले सभी जानवरों को चीज़ें जो होती हैं वह काली और सफ़ेद ही दिखाई देती हैं। आप लोग इनको नोट डाउन कर लीजिएगा कि रात में जो जानवर जगते हैं उन्हें जो चीज़ें दिखाई देती हैं वह केवल काली और सफ़ेद ही दिखाई देती हैं। और ये क्वेश्चन आपके सीटेट एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। आगे लिखा गया है, कान सुनने में मदद करते हैं। पक्षी, मेंढक, छिपकली, मगरमच्छ के भी कान होते हैं लेकिन दिखाई नहीं पड़ते हैं। इनके जो कान होते हैं वह छोटे छेद जैसे कान इनके होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया है, अंडे देने वाले जीव अंडे कहलाते हैं, जैसे मछली, मेंढक, सरीसृप और पक्षी। इन जीवों के कान दिखाई नहीं पड़ते हैं वह शरीर पर बाल नहीं होते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर यह पॉइंट याद रखना है कि वो जीव जो अंडे देते हैं उनके कान बाहर दिखाई नहीं पड़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया, बच्चे देने वाले जीव जरायुज कहलाते हैं, जैसे स्तनधारी। इनके कान दिखाई पड़ते हैं तथा शरीर पर बाल भी होते हैं। तो आप लोगों को इन पॉइंट्स को याद रखना है। यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया, गाय के आगे के दांत छोटे, पीछे के दांत बड़े व चपटे होते हैं। बिल्ली के दांत नुकीले, मांस के फाड़ने हेतु प्रयोग में आते हैं। कंगारू चूहा कभी पानी नहीं पीता है। कंगारू चूहा जो होता है वह कभी पानी नहीं पीता है। यह कंगारू की एक वैरायटी है जो कभी पानी नहीं पीती है। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा गया, छिपकली, मेढक, सर्प सर्दी से बचने हेतु शीत निद्रा में चले जाते हैं। आगे लिखा गया है, गाय चार घंटे, अजगर अठारह घंटे, जिराफ दो घंटे, बिल्ली बारह घंटे, हाथी चार घंटे तथा शेर आठ घंटे तक सोते हैं। आप लोग इनको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा कि जो गाय होती है वह चार घंटे सोती है, अजगर अठारह घंटे सोता है, जिराफ दो घंटे सोता है, बिल्ली बारह घंटे सोती है, हाथी चार घंटे सोता है, शेर आठ घंटे सोता है। इन सब पॉइंट्स को आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। लिखा गया सांप को नचाने वाले को कालबेलिया कहते हैं। अब ये जो कालबेलिया लोग होते हैं ये सांप के डंक के निशान से जान जाते हैं कि किस सांप ने काटा है। कालबेलिया लोग बेटी की शादी में सांप को तोहफे के रूप में देते हैं। अब यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, आप लोग एक बार इसको दोबारा से पढ़ लीजिएगा कि जो सांपों को नचाने वाले होते हैं उन्हें कालबेलिया कहते हैं। अभी जो कालबेलिया लोग होते हैं ये सांप के डंक के निशान से जान जाते हैं कि किस सांप ने काटा है। और जब कालबेलिया लोग अपने बेटे की शादी करते हैं तो सांप को तोहफे के रूप में वो देते हैं।
अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस को करेंगे, आप लोगों को इनके आंसर फटाफट बताने हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, किसी पशु के विषय में नीचे दिए गए विवरण को पढ़िए और उस पशु की पहचान कीजिए। अब यहाँ पर लिखा गया है, यह भालू जैसा दिखता है परंतु भालू नहीं है। यह दिन के लगभग सत्रह घंटे वृक्ष की शाखाओं से उल्टे लटक कर सोता है। यह जिस वृक्ष पर रहता है उसी की पत्तियाँ खाता है। यह लगभग चालीस वर्षों तक जीवित रहता है। अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि ये क्वेश्चन आपकी सीटेट एग्जाम में पूछा जा चुका है। सेम क्वेश्चन आपकी सीटेट एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। आप लोगों को ऐसे क्वेश्चंस को नोट डाउन जरूर करना है। चलिए सभी लोग बताइए कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो अभी हम लोगों ने बात करी क्या हो जाएगा, श्लोथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, नीचे दिए गए जीवों के समूह में से किनकी दृष्टि श्रेष्ठ होती है तथा वे मनुष्यों की तुलना में चार गुना अधिक दूरी तक वस्तुओं को देख सकते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है मधुमक्खी, मच्छर और तितली। सेकंड है बाघ, तेंदुआ और सांप। थर्ड है सांप, रेशम कीट और छिपकली, जबकि फोर्थ है चील, बाज और गिद्ध। चलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर नंबर फोर्थ यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। हमें पता है जो चील, बाज और गिद्ध हैं ये मनुष्यों की तुलना में चार गुना अधिक दूरी तक की वस्तुओं को देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, जानवरों में कान के आकार का संबंध किस चीज़ से होता है? यह क्वेश्चन आपकी सीटेट एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। जानवरों में कान के आकार का संबंध किस चीज़ से होता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है शरीर के वजन से, सेकेंड है सुनने की शक्ति से, थर्ड है शरीर की लंबाई से, जबकि फोर्थ है शरीर के रंग से। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का काफ़ी सारे बच्चे जब पेपर हुआ था तो आंसर लगाकर आए थे शरीर की लंबाई से, जो कि इसका आंसर बिल्कुल गलत था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सुनने की शक्ति से। ये आंसर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, पक्षी अपनी गर्दन अधिक हिलाते हैं, इसका कारण क्या है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती इसलिए। सेकेंड है पक्षियों की आंखें छोटी होती हैं इसलिए। थर्ड है उनके कान पंखों से ढके होते हैं इसलिए, या फिर फोर्थ है वे उड़ सकते हैं इसलिए। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर दीजिए। पक्षी जो होते हैं वो अपनी गर्दन को बहुत अधिक क्यों हिलाते हैं, इसका कारण क्या है? तो अभी हम लोगों ने बात करी जो पक्षी होते हैं वो अपनी गर्दन को इसलिए हिलाते हैं क्योंकि उनकी आंखों की पुतली जो होती है वह घूम नहीं सकती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, रात में जगने वाले जानवर हर चीज़ को किस रंग में देखते हैं? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है केवल काली और सफ़ेद ही देखते हैं, सेकेंड है केवल हरे रंग में देखते हैं, थर्ड है केवल लाल रंग में देखते हैं, जबकि फोर्थ है हर रंग में देख सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था और अभी हम लोग इसके बारे में बात भी कर चुके हैं। क्या हो रहेगा इसका आंसर? इसका आंसर नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही हो रहेगा। जो जानवर रात में जगते हैं उन्हें हर चीज़ केवल काली और सफ़ेद ही दिखाई देती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किस जीव के दोनों कान बाहर की ओर आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम जाते हैं? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है मैना, सेकंड है हाथी, थर्ड है खरगोश और फोर्थ है बाघ। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर नंबर डी बिल्कुल सही है, बाघ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन अपनी मादा साथी को केवल उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से पहचान सकता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है रेशम का कीड़ा, सेकेंड है बाघ, थर्ड है गिद्ध और फोर्थ है बाज। इसके बारे में अभी हम लोगों ने बात करी। क्या रहेगा इसका आंसर? इसका आंसर नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही रहेगा। रेशम का कीड़ा जो होता है वह अपनी मादा साथी को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूरी से पहचान लेता है। तो ये थी आज की हमारी क्लास। आई होप आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी है तो क्लास को लाइक करने के साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और अगर आप लोग सीटेट परीक्षा में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से मास्टर्स अड्डा ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर आप लोगों को हिमांशी मैम के सभी नोट्स बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे। प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन पेपर आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे आंसर की के साथ में। यूट्यूब पर होने वाली सभी क्लास की पीडीएफ मिल जाएंगी आपको। यहाँ पर सीटेट परीक्षा के लिए बनाए गए बेहतरीन नोट्स भी मिल जाएंगे जो कि पेड रहने वाले हैं। और कक्षा तीन से लेकर एट तक की एनसीईआरटी की बुक आप लोगों को हिंदी और इंग्लिश मीडियम में बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगी। तो आप लोग देरी मत कीजिए, प्ले स्टोर से मास्टर्स अड्डा ऐप को तुरंत डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप लोग यूट्यूब पर होने वाली क्लास की पीडीएफ चाहते हैं तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप लोग डायरेक्ट टेलीग्राम पर सर्च करेंगे लेट्स लर्न के लर्नर्स तो आप लोगों को हमारा चैनल दिख जाएगा, जिसमें करीब दस हज़ार सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। तो आप लोग टेलीग्राम से ज़रूर जुड़िए, क्योंकि यहाँ पर हम लोग अपडेट भी देते रहते हैं वीडियो की कि कौन सा वीडियो कब आने वाला है। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। चलिए मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।